Hello friends, welcome to my class. और दोस्तों आज की इस क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे आईटीआई इंजीनियरिंग ड्राइंग सब्जेक्ट के चैप्टर के बारे में, जिसका नाम है दोस्तों रेखाओं के प्रकार, मतलब different types of lines, line के प्रकार। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है, वर्तमान समय में जितने भी आईटीआई कॉलेजेस हैं वो कोरोना वैश्विक आपदा के कारण बंद है, ठीक है। तो ऐसे में स्टूडेंट्स की जो पढ़ाई है वो सुचारू रूप से चल नहीं रही है। अतः दोस्तों इसी के मद्देनज़र जो है आप सभी को इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से जो है थोड़ा बहुत आईटीआई के जितने भी सब्जेक्ट हैं उनसे रिलेटेड आपको जो है कुछ क्लासेस जो है, लेक्चर्स जो है वो प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं। अतः दोस्तों आप लोग जो है इन लेक्चर्स को कंप्लीट देखें और साथ ही साथ जो है अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि मैक्सिमम जो स्टूडेंट्स हैं उनको इसका प्रॉफिट मिल सके। तो दोस्तों चलो स्टार्ट करते हैं। तो आज जो है हम इंजीनियरिंग ड्राइंग जो सब्जेक्ट है उसके चैप्टर के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। और दोस्तों ये चैप्टर है विभिन्न प्रकार की लाइंस। जैसे कि आप लोग जो है देख पा रहे हो यहाँ पे ये है लाइन, यह है डिस्क्रिप्शन और यह है जनरल एप्लीकेशन। मतलब कौन सी लाइन है, लाइन दिखने में कैसी होगी उसका डायग्राम है यहाँ पे। डिस्क्रिप्शन मतलब दोस्तों इसका नाम क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे ये लाइन है, फर्स्ट लाइन है, इसको बोलते हैं दोस्तों कंटिन्यूअस थिक लाइन, सतत एवं मोटी। कंटिन्यूअस, कंटिन्यूअस का मतलब होता है लगातार, थिक मतलब मोटा, थिन का मतलब दोस्तों पतला होता है, थिक का मतलब है मोटा। दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए कि जो इंजीनियरिंग ड्राइंग का जो पेपर आता है वो इंग्लिश में आता है। तो आप लोग यहाँ पे जो है जो इंग्लिश के वर्ड हैं उनको लर्न करने की कोशिश करें, और न सिर्फ कोशिश करें, हंड्रेड परसेंट यदि आपको अच्छे मार्क्स प्राप्त करने हैं पेपर में तो आप लोगों को जो है इंग्लिश के वर्ड आने ही चाहिए, ठीक है। तो देखो कंटिन्यूस थिक लाइन है, कंटिन्यूस थिक मतलब लगातार मोटी लाइन, तो ये बिल्कुल सीधी है, सीधी है और ये मोटी है, ठीक है। विजिबल आउटलाइंस, जो भी विजिबल आउटलाइंस होती है दोस्तों वहाँ इसका अनुप्रयोग किया जाता है। तो मेनली दोस्तों ये जो एप्लीकेशंस है, यहाँ पे ये जो एप्लीकेशंस है, ये एप्लीकेशंस वर्तमान समय में आपके पेपर्स में नहीं पूछी जाएगी। आपसे जो है लाइन के नाम पूछेगा वो, लाइन जैसे विभिन्न प्रकार की लाइन है उनके डायग्राम बनाइए, इतना ही पूछेगा। एप्लीकेशन जो है दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए कि वर्तमान समय में जो drawing का पेपर है वो ऑफलाइन होता है और एक drawing शीट के ऊपर करवाया जाता है। तो drawing शीट के ऊपर मतलब है आपसे जो है उसका डायग्राम बनवाया जाएगा। तो डायग्राम में वो एप्लीकेशन तो पूछेगा नहीं आपसे, उसका डायग्राम ही पूछेगा। तो दोस्तों जो सेकंड प्रकार की जो लाइन है वो है कंटिन्यूस थिन लाइन। तो कंटिन्यूस थिन, थिन का मतलब है दोस्तों पतली और कंटिन्यूस मतलब लगातार, तो लगातार पतली लाइन मतलब ये मोटी थी और ये पतली हो जाएगी, ठीक है।
नेक्स्ट है दोस्तों continuous thin line, continuous thin free hand. Free hand यहाँ पे बोल रहा है दोस्तों फ्री हैंड मतलब मुक्त हस्त, मुक्त हस्त, फ्री हैंड मतलब मुक्त हस्त। जैसे अपन ने बिना स्केल की सहायता से ऐसे ही ड्रॉ कर दी, ये दोनों जो लाइन्स है वो स्केल की सहायता से ड्रॉ करेंगे हम लोग, ठीक है। और ये जो है बिल्कुल ऐसे सीधी बिना स्केल की सहायता से पेंसिल से ड्रॉ कर देंगे तो ये हो जाएगी continuous thin free hand line. Next है दोस्तों continuous thin with zigzag, यह है जिग जेग लाइन। जिग जेग का मतलब होता है दोस्तों उतार चढ़ाव वाली, ठीक है। तो ये देखो यार जिग जेग मतलब ऐसे जेड के जैसा, ठीक है। तो ये ऐसे सीधी आई, यहाँ से ऐसे, फिर यहाँ, फिर ऐसे, तो इसको बोलते हैं continuous thin with zigzag, zigzag line, ठीक है दोस्तों, इसे जिग जेग लाइन कहते हैं। नेक्स्ट है देखो dashed line, dash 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 करके खींचते हैं ना, डैश डैश, तो अब आपको दिख रहा होगा I think. तो ये दोस्तों डैश डैश लाइन, ठीक है, इसको बोलते हैं डैश डैश। नेक्स्ट है देखो डैश्ड थिन लाइन, डैश्ड ये थिक थी, थिक का मतलब है मोटा यार, और डैश्ड थिन मतलब पतली, तो ये डैश्ड थिन लाइन, ये पतली है और डैश डैश है, ठीक है। इसके बाद देखो दो-, दोस्तों chain thin, chain thin, chain के जैसे, चेन के जैसे, तो इसमें क्या होगा, एक बड़ा फिर एक छोटा, फिर एक बड़ा फिर एक छोटा, फिर एक बड़ा फिर एक छोटा, ठीक है। इसे जो है दोस्तों सेंटर लाइन भी कहते हैं, ये याद रखना दोस्तों आप लोग, इसे जो है सेंटर लाइन भी कहते हैं हम लोग, और लाइंस ऑफ सिमेट्री भी कहते हैं इसको, ट्रेजेक्टर्स भी कहते हैं, ठीक है। ये स्पेशली याद रखना, सेंटर लाइंस के रूप में हम इसे इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो चेन थिन, वो यार चेन थिन ये थी, चेन थिन है, थिक एट एंड्स, यहाँ पे क्या होगा, थिक एट एंड्स, देखो नाम क्या है इसका, थिक एट एंड्स, थिक का मतलब है मोटा, एट एंड्स, एंड्स मतलब सिरों पे, तो सिरों पे यहाँ पे और यहाँ पे जो एंड सिरे होंगे वहाँ पे ये थोड़ी मोटी होगी, थोड़ी मोटी, थोड़ी डार्क होगी, और जो बीच में होंगी ना वो पतली होगी। और होगी कैसे, इसके जैसे होगा, एक बड़ा डैश फिर छोटा डैश फिर बड़ा डैश फिर छोटा डैश, लेकिन जो एंड वाले डैश है ना ये क्या होंगे, मोटे होंगे, और जो बीच वाले डैश है वो पतले पतले होंगे, ठीक है। मतलब ये जो है ना दोस्तों वास्तव में प्रैक्टिकली एक एच बी पेंसिल आती है जो हम लोग बचपन से यूज करते हैं ना, यदि आप उस पेंसिल के ऊपर देखोगे तो उसके ऊपर एच बी लिखा हुआ मिलेगा। जो नटराज की पेंसिल आती है वो भी एच बी की आती है। तो एच बी वाली पेंसिल क्या होती है, एक डार्क चलती है, डार्क थोड़ी, और उसके अलावा टू एच पेंसिल आएगी एक, आप यदि मार्केट से, अ, परचेज करोगे स्पेशली तो टू एच पेंसिल आती है, वो क्या होती है, बिल्कुल हल्की लिखती, हल्की चलती है, बिल्कुल हल्की, बिल्कुल लाइट, बिल्कुल पतली, तो वो यहाँ पे बनाते हैं बीच में, ठीक है। और यहाँ जो है मोटी डार्क लाइन खींचते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों चेन थिक, चेन थिक मतलब चेन होगी और थिक का मतलब मोटी, ठीक है, श्रृंखलित एवं मोटी, हिंदी में देखोगे ना आप इसका नाम तो श्रृंखलित एवं मोटी। तो ये देखो यहाँ पे ये मोटी है, बड़ा डे-, बड़ा डैश फिर छोटा डैश, बड़ा डैश फिर छोटा डैश, लेकिन इसमें और इसमें अंतर क्या है, ये पूरा का पूरा जो लाइन है, पूरी की पूरी जो लाइन है वो थिक है, मतलब मोटी लाइन है, राइट, मोटी लाइन। नेक्स्ट देखो दोस्तों इसके बाद में इसके बाद में दोस्तों लास्ट जो लाइन का प्रकार है वो है chain thin double dashed. Chain thin double dashed मतलब इसमें डबल डैश होंगे। तो देखो दोस्तों ये बड़ा डैश, फिर दो छोटे डैश, फिर बड़ा डैश, फिर दो छोटे डैश, फिर बड़ा डैश, फिर दो छोटे डैश। तो इसे हम लोग बोलते हैं chain thin double dashed. Chain thin double dashed, double dash है ना, बीच में छोटे छोटे दो डैश हैं, इसीलिए इसको डबल डैश कहा गया है। समझ रहे हो बात को? तो मेनली यदि इसका क्वेश्चन बनता है तो क्वेश्चन कैसे बनेगा कि draw different type of lines, ठीक है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ लाइंस मतलब विभिन्न प्रकार की जो लाइंस हैं उनका डायग्राम आप लोगों को बनाना पड़ेगा। ऐसा ही सिंपल सा क्वेश्चन पूछेगा। यूजेज जो हैं इनके पूछेंगे नहीं, तो आप लोगों से जो है आप लोग विभिन्न प्रकार की जो लाइंस है, बहुत ईजी सा क्वेश्चन है दोस्तों यार, लाइंस के नाम याद रख लेना और उसके अकॉर्डिंग कौन सी लाइन किस प्रकार बनाई जाती है वो याद कर रख लेना, ठीक है। तो I hope कि दोस्तों आज का लेक्चर आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। ठीक है दोस्तों, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।